गर्मी के मौसम में भेड़ पालन कैसे किया जाए, इस दौरान किन किन बातों का आप ध्यान रखें, ये आज हम आपको बताने का प्रयास करेंगे इस वीडियो में। क्योंकि गर्मी का जिस तरह से तापमान बढ़ रहा है और उसके बाद से कहीं ना कहीं पानी से लेके जो हरे चारे तमाम तरह की समस्याएँ देखने को मिलती हैं। और इस दौरान आपने मत्स्य से जुड़ा हुआ, बकरी पालन से जुड़ा हुआ तमाम जानकारी आपने जाना होगा, लेकिन भेड़ से जुड़ी हुई जानकारी हम आज आपको बताने का प्रयास करेंगे कि इस दौरान भेड़ों को कौन-कौन से रोग होते हैं और उनका कैसे रख रखाव किया जाए, ये सब कुछ आज हम जानेंगे। और इसके लिए हम आ गए हैं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के जो भेड़ पालन का जो कैंपस है, जहाँ भेड़ पालन किया जाता है, उस कैंपस में आ गए हैं। और आप मेरे पीछे देखेंगे तो ये भेड़ हैं और तमाम बकरियां भी हैं। दोनों लोग एक साथ, कहा भी जाता है भेड़ के साथ दो चार बकरियां चलती चरती रहती हैं, तो वो कॉन्सेप्ट अलग है। लेकिन आज हम जानेंगे कि इस दौरान भेड़ पालन में क्या-क्या गर्मियों में एक बचाव करने की ज़रूरत होगी। और इसके लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर दुष्यंत कुमार जी, जो कि यहाँ पे प्रोफेसर हैं और पशुपालन और तमाम जुड़ों से जुड़े हुए कई तरह के रिसर्च और कार्य करते रहते हैं। सर, भेड़ पालन सबसे बड़ा अभी बहुत ही कम एक समुदाय या एक चीज़ों तक ही सिमट के रह गया है, लेकिन जो लोग कर रहे हैं पालन हमारे साथ किसान भाई, उनके लिए क्या सलाह है गर्मी के सीजन में?
आपने बहुत अच्छा ये सवाल पूछा कि जो हमारा भेड़ पालन है वो बहुत सीमित हो गया है। हालाँकि पहले भेड़ की जो मीट होता था वो भेड़ का मीट ज़्यादा दाम में बिकता था रादर देन ये जो है बकरे के मीट के।
हम्म, हम्म,
लेकिन आजकल वो फैशन हो जाता है ना, जिसका ट्रेंड चल जाता है वही बिकता है।
जी जी।
तो इसलिए भेड़ पालन की तरफ रुझान कम हो गया। दूसरा कारण ये हुआ कि ऊन का जो दाम है वो बहुत कम हो गया है, क्योंकि जो सिंथेटिक ऊन मिलने लगे उसके चक्कर में लोगों ने भेड़ पालन को पहले लोग सोचते थे केवल ऊन के लिए लगते हैं, लेकिन मेनली अगर आप मीट के लिए रखेंगे तो सबसे बेटर है। ऊन के लिए न रखिए, मीट पर्पज़ के लिए भेड़ पालन करिए, बहुत ही लाभदायक व्यवसाय है। और ख़ासकर इस दो तीन बातों का ध्यान रखना है, जैसे इनका ऊन जो है कम से कम मार्च से अप्रैल महीने में आप उनको एक बार निकाल दीजिए, सीरिंग करते एक बार अक्टूबर से अक्टूबर नवंबर जैसे बीतता है, अक्टूबर सितंबर होता है उस उस टाइम पे निकाल दीजिए। दो बार इनकी सीरिंग बोलते हैं उसको, ऊन का ऊन को निकालने को अंग्रेजी भाषा में बोलते हैं सीरिंग।
हम्म।
तो ये सीरिंग कर देना चाहिए जिससे गर्मी से उनको बचाया जा सके। दूसरा, एक इनमें बहुत टेंडेंसी होती है कि नीचे मुंडी करके ये जो है खाती हैं, तो इनको गर्मी के मौसम में जैसे खुला भी है, बहुत घास फूस नहीं है, उसके बावजूद चरने के लिए ज़रूर छोड़ें। ठंडी के मौसम में एक बार नहीं छोड़ेंगे तो चल भी जाएगा। तो इस तरह उनका जो भी इन्वायरमेंट है वो चेंज होता रहेगा और जो उनको गर्मी से निजात पाने में सहायता मिलेगी। और पानी की समस्या बहुत बार देखने को मिलती है कि जो पशुपालक है वो घर ठंडी में जितना पानी पिला रहे उतने पानी इसमें भी पिला रहे। तो एक सफिशिएंट अमाउंट में पानी भरना है। उनके जो नाद होती है, छोटे छोटे नाद बना रखिए, कई नाद बनाइए क्योंकि भेड़ें एक साथ जाती हैं, तो इसलिए कई नाद बनाएँगे तो वो एक लाइन से वहाँ पे पानी पीती रहेंगी और उनको धक्का मुक्की करके पानी पीने की ज़रूरत नहीं होगी और उनके जो बॉडी रिक्वायरमेंट है वाटर की वो फुलफिल होती रहेगी। इन सब बातों का ध्यान रखना। दूसरा, टीकाकरण बहुत ज़रूरी है इन सब का, जैसे एंट्रोटॉक्सीमिया ई टी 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 का, एफ एम डी का, और दूसरा ये जो पी पी आर वगैरह के ये सब लगाते हैं, इनको जो टीके देते देते रहना है। और जो भी आप बीमारी इसमें पाते हैं, जैसे मान लीजिए गर्मी में, में सबसे ज़्यादा डायरिया होने के चांसेज होते हैं, तो डायरिया के लिए सबसे बेस्ट है कि आप जिनको जो दाना है उसमें, क्योंकि हरा चारा कम हो जाता है तो लोग सोचते हैं कि दाना का मात्रा बढ़ा दें। दाना की मात्रा अगर आप एक निश्चित अमाउंट से बढ़ा देंगे तो दाने की मात्रा जब बढ़ जाएगी तो वो दाना उसके लिए फ़ायदेमंद भी नहीं करेगा और उसको नुकसान करेगा, डायरिया हो जाएगी, पेट फूलने की समस्या हो जाएगी।
नुकसान।
इन सब बातों को ध्यान रखते हुए जो दाना आप रेगुलर दे रहे हैं उसी तरह से उनको यूज़ करिए। थोड़ा अमाउंट बढ़ा सकते हैं क्योंकि गर्मी में ज़्यादा एनर्जी कंजम्पशन होता है। तो इन सब बातों का हमें ध्यान रखना होता है भेड़ पालन।
डायरिया की सबसे ज़्यादा समस्या रहती है ऊँटों, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, भेड़ों में इस समय गर्मी में, और बाल की इसकी कटाई अगर नहीं काटे तो वो काट दिया जाए, वो बेहतर है।
हाँ, सब हाँ, गर्मी में। हाँ, बाल की कटाई करना है, डायरिया का ध्यान रखना है। और जो पानी हमने बताया ना, पानी एक बहुत बड़ा सोर्स होता है इन्फेक्शन का, तो उस पानी को हमें रोज़ बदलना है।
हम्म।
जो भी पानी हम रखते हैं उसको रोज़ बदलना है। किसान भाई हमारे करते हैं कि उसको नहीं बदलते हैं, उसमें नीचे चूना भी डाल देंगे तो एक तरह से कैल्शियम की भी पूर्ति होगी और पानी आपका शुद्ध भी होता जाएगा। जिस नाद में हम डाल रहे हैं उसमें चूना भी लेप कर सकते हैं, चूने का लेप करके तब पानी भरें या चूना उसमें फैला दें नीचे।
हम्म,
इन सब बातों का ध्यान रखना है। और जो एंट्री पॉइंट है आपके, क्योंकि गर्मियों में बीमारी ज़्यादा होती है, आप देखे होंगे, हम लोगों में भी होती है, दूसरों में भी होती है।
हम्म,
तो जो एंट्री पॉइंट है, एंट्री पॉइंट पे पानी भरें तो उसमें लाल दवा डाल दें, चूना का छिड़काव करें एंट्री पॉइंट पे, अनावश्यक लोगों को उसमें ना आने दें।
हम्म।
ये सब बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
इन सब बातों का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। भेड़ पालन में जो मुख्य है टीकाकरण लगवाइए। सरकारी जो जिला पशु चिकित्सालय है वहाँ पे टीकाकरण लगाए जा रहे हैं, निःशुल्क लगाए जा रहे हैं। तो आप जाइए नज़दीक में, पता करिए कि आपके भेड़ के लिए कौन से टीका वहाँ पे अवेलेबल है या कब तक आएगा, जो भी है जानकारी आप हासिल करिए और टीका लगाइए। और साथ ही साथ डॉक्टर साहब ने जो पूरी जानकारी दी भेड़ पालन को लेके, उन तमाम बातों को आपको ध्यान रखना होगा, तभी आप भेड़ पालन जो आपका है वो सही ढंग से चल पाएगा, यानी कि एक अच्छा खासा इनकम आने वाले समय में दे पाएगा। तो आप भी इन तमाम चीज़ों का ध्यान रखिए और उम्मीद करते हैं कि हमारे भेड़ पालन से जुड़े हुए किसान भाइयों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आपको और भी कुछ जानकारियाँ हम चाहिए तो हमें ज़रूर बताइए, ताकि हम उसके माध्यम से आपको और भी जानकारियाँ आगे देने का प्रयास करते रहें। तब तक के लिए Kisan Tak की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।